जय हिंद दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel ShivaOnlineClasses में। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे General Knowledge के टॉप 25 क्वेश्चंस जो कि आपके एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होंगे। तो दोस्तों अगर आप 2021 में आर्मी की भर्ती देखना चाहते हैं, आर्मी में भर्ती होना चाहते हैं और आर्मी की वर्दी पहनना चाहते हैं तो आपके लिए ये जो वीडियो है बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो है। दोस्तों आपके लिए इस वीडियो में से दो से तीन क्वेश्चंस हंड्रेड परसेंट आपके एग्जाम में देखने को मिलेंगे। तो दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले आपसे एक रिक्वेस्ट होगी कि अगर आपने इस वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक कर देना, और अगर हमारे चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। तो चलिए दोस्तों क्वेश्चन नंबर वन की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर वन है, हॉकी निम्न में से किस देश का राष्ट्रीय खेल है? तो दोस्तों आप सभी को पता होना चाहिए कि इंडिया का जो राष्ट्रीय खेल है वो है हॉकी। तो यहाँ पर क्वेश्चन नंबर वन का सही आंसर ऑप्शन सी। दोस्तों इस वीडियो में एक एक क्वेश्चन जो भी है पूरा के पूरे पिछले आर्मी के जो प्रीवियस ईयर के जो क्वेश्चन पेपर्स हैं उनमें से ही मैं निकाल के लाया हूँ। तो एक एक क्वेश्चन आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर दो है, भारतीय संविधान में मौलिक अधिकारों को किस देश के संविधान से लिया गया है? तो दोस्तों जो भारत के संविधान के मौलिक अधिकार हैं उनके लिए कनाडा के संविधान से लिया गया है। क्वेश्चन नंबर दो का सही answer option B America. Question number C है, ढिंग एक्सप्रेस का अन्य नाम क्या है? तो ढिंग एक्सप्रेस का दोस्तों जो अन्य नाम है वो है आपका हिमा दास। हिमा दास को आप सभी जानते ही होंगे, ये भारत की एक एथलेटिक्स हैं और ये आसाम राज्य से भारत के बिलोंग करती हैं। क्वेश्चन नंबर फोर की तरफ चलते हैं, नीति आयोग का गठन कब किया गया था? तो नीति आयोग का गठन किया गया था दोस्तों एक जनवरी 2015 के लिए। तो क्वेश्चन नंबर फोर का सही आंसर ऑप्शन ए एक जनवरी 2015। क्वेश्चन नंबर फाइव है, भारत के किसी भी राज्य की मुख्यमंत्री बनने वाली पहली महिला कौन थी? तो क्वेश्चन नंबर फाइव का करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन सी सुचेता कृपलानी। और दोस्तों ये उत्तर प्रदेश की पहली महिला मुख्यमंत्री के साथ साथ भारत की भी पहली महिला मुख्यमंत्री बनी थी। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, अमेरिका की राजधानी कहाँ पर स्थित है? काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। अमेरिका की राजधानी के लिए आपकी जो सोल्जर जनरल ड्यूटी और सोल्जर ट्रेड्समैन के एग्जाम है इनमें काफ़ी बार भी पूछा जा चुका है। तो क्वेश्चन नंबर सिक्स का सही आंसर होगा option D Washington DC. Question number seven है आपका, भारत की सबसे चौड़ी नदी कौन सी है? तो यहाँ पर सबसे चौड़ी नदी की बात हो रही है, तो सबसे चौड़ी नदी है दोस्तों आपकी ब्रह्मपुत्र। ठीक है, अगर यहाँ पर सबसे लंबी नदी की बात होती तो सबसे लंबी नदी है दोस्तों आपकी कौन सी? गंगा।
तो क्वेश्चन नंबर एट की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर एट है, भारत की प्रथम महिला आईपीएस कौन है? भारत की प्रथम महिला आईपीएस कौन है? तो दोस्तों भारत की पहली प्रथम महिला आईपीएस जो थी उनका नाम था किरण बेदी। क्वेश्चन नंबर नाइन की तरफ चलते हैं दोस्तों। तो क्वेश्चन नंबर नाइन काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। राज्यसभा का उम्मीदवार होने के लिए न्यूनतम आयु कितनी होनी चाहिए? तो दोस्तों राज्यसभा का उम्मीदवार होने के लिए न्यूनतम आयु होनी चाहिए आपकी थर्टी ईयर्स, यानी कि तीस वर्ष। तो क्वेश्चन नंबर नौ का सही आंसर होगा option C, sorry option A, तीस वर्ष। क्वेश्चन नंबर टेन है दोस्तों, भारत की स्वतंत्रता के समय गवर्नर जनरल कौन थे? भारत की स्वतंत्रता के समय गवर्नर जनरल कौन थे? तो क्वेश्चन नंबर टेन का सही आंसर है ऑप्शन बी लॉर्ड माउंटबेटन। और भारत के स्वतंत्र स्वतंत्रता के बाद दोस्तों भारत के पहले जो भारतीय गवर्नर जनरल थे उनका नाम था सी राजगोपालचारी। ठीक है, क्वेश्चन नंबर इलेवन की तरफ चलने से पहले आप सभी को बता दें कि अगर आप इस वीडियो की पीडीएफ फाइल को डाउनलोड करना चाहते हैं तो हमारे Telegram Channel से बिल्कुल फ्री में डाउनलोड कर सकते हैं। क्वेश्चन नंबर इलेवन है दोस्तों, फूट डालो और राज्य करो की नीति अपनाई थी। फूट डालो और राज्य करो की नीति अपनाई थी किसने? ये अपनाई थी दोस्तों लॉर्ड कर्जन ने। क्वेश्चन नंबर बारह है, विश्व योग दिवस कब मनाया जाता है? तो विश्व योग दिवस मनाया जाता है कितनी तारीख को? इक्कीस जून के लिए। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व का करेक्ट आंसर ऑप्शन डी इक्कीस जून। क्वेश्चन नंबर थर्टीन है दोस्तों, ताजमहल की डिजाइन तैयार करने वाला वास्तुकार कौन था? तो ताजमहल की जो डिजाइन है उसको किसने तैयार किया था? तो क्वेश्चन नंबर थर्टीन का सही आंसर होगा ऑप्शन बी उस्ताद ईसा। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है, अर्जुन पुरस्कार किस क्षेत्र से संबंधित है? तो दोस्तों अर्जुन पुरस्कार जो है आपका वो है आपके खेल क्षेत्र से संबंधित है। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन है, भारत छोड़ो आंदोलन कब हुआ था? तो भारत छोड़ो आंदोलन हुआ था दोस्तों आपका उन्नीस सौ बयालीस में। ठीक है, क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन है आपका, भारतीय सेना की उत्तरी कमान यानी कि नॉर्दर्न कमांड का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? तो सिक्सटीन नंबर क्वेश्चन का सही आंसर होगा option C Udhampur. Question number seventeen है, सूर्य के सबसे दूर कौन सा ग्रह है? सूर्य के सबसे दूर कौन सा ग्रह है? तो सबसे दूर जो ग्रह है सूर्य के वो है दोस्तों वरुण। क्वेश्चन नंबर एटीन है आपका, मेघदूत किसकी रचना है? मेघदूत किसकी रचना है? तो मेघदूत दोस्तों जो रचना है वो है कालिदास की। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन है आपका, यूरोप का मरीज किसे कहा जाता है? दोस्तों काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, स्टार मार्क करता हूँ इस क्वेश्चन पे। तो यूरोप का मरीज जो कहा जाता है दोस्तों वो कहा जाता है तुर्की के लिए। तो यहाँ पर क्वेश्चन नंबर उन्नीस का सही आंसर ऑप्शन सी तुर्की।
क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी है आपका, सालारगंज संग्रहालय कहाँ स्थित है? सालारगंज संग्रहालय कहाँ पर स्थित है? तो 20 नंबर क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो है ऑप्शन सी, हैदराबाद में। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन है आपका, भारत में झंडा दिवस कब मनाया जाता है? तो झंडा दिवस मनाया जाता है दोस्तों भारत में सात दिसंबर के लिए। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू है, सरदार सरोवर परियोजना किस नदी पर स्थित है? तो सरदार सरोवर जो परियोजना है दोस्तों वो है आपकी नर्मदा नदी पर स्थित। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री है दोस्तों, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है यहाँ पे। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री, नर्मदा नदी का उद्गम स्थल कहाँ पर है? तो दोस्तों नर्मदा नदी का जो उद्गम स्थल है वो है अमरकंटक में, ठीक है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर की तरफ चलते हैं दोस्तों, और क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, स्टेच्यू ऑफ यूनिटी कहाँ पर स्थित है? तो स्टेच्यू ऑफ यूनिटी जो दोस्तों है वो है आपका कहाँ पे? गुजरात में स्थित। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव की तरफ चलते हैं और आज की वीडियो का ये लास्ट क्वेश्चन होगा, भारतीय सेना के राजपूत रेजिमेंट का प्रशिक्षण केंद्र कहाँ पर स्थित है? काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, इस तरह से भी जो है क्वेश्चंस आपके एग्जाम में आते हैं। तो 25 नंबर क्वेश्चन का सही आंसर होगा ऑप्शन सी, फतेहगढ़ फर्रुखाबाद उत्तर प्रदेश। दोस्तों फर्रुखाबाद जो है वो फतेह फर्रुखाबाद जो है वो उत्तर प्रदेश के एक जिला है जिसके फतेहगढ़ में यहाँ पे ये जो राजपूत रेजिमेंट का प्रशिक्षण केंद्र स्थित है। और इसके सामने ही दोस्तों यहाँ पे एक और प्रशिक्षण केंद्र स्थित है जो कि सिखलाइट रेजिमेंट का है, ठीक है। तो सिखलाइट रेजिमेंट और राजपूत रेजिमेंट जो भारतीय सेना की इकाई है, इन दोनों का ही दोस्तों जो ट्रेनिंग सेंटर प्रशिक्षण केंद्र है वो फतेहगढ़ में स्थित है। तो ये थे दोस्तों 25 क्वेश्चंस। वीडियो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताना, अगर पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना। और दोस्तों अगर आपका कोई फ्रेंड है जो कि आर्मी की तैयारी कर रहा है और आर्मी में भर्ती होना चाहता है तो उसके लिए दोस्तों आप हमारे चैनल के बारे में ज़रूर बताएं। तो चलिए दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही, कल फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ में। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।